Atal Pension Yojana एक ऐसी पेंशन योजना जहां पर हर महीने दो सौ दस रुपये कंट्रीब्यूट करने पर गारंटीड पाँच हज़ार रुपये की पेंशन अर्जित किया जा सकता है। और ये जो पेंशन है ये हमारे साठ साल उम्र होने के ठीक एक महीने के बाद से स्टार्ट हो जाएगी और जब तक हम जिंदा रहेंगे तब तक under Atal pension Yojana government of India हमें पाँच हज़ार रुपये की पेंशन हर महीने अदा करती रहेगी। Atal Pension Yojana एक ऐसी योजना है जिसको जब ये स्कीम को स्टार्ट किया गया था तो ये स्कीम हर व्यक्ति के लिए स्टार्ट किया गया था, लेकिन हाल ही में कुछ ऐसे चेंजेस किए गए हैं जिसके बाद Atal Pension Yojana हर किसी के लिए ओपन नहीं रहा है। अब अगर Atal Pension Yojana में आपको इन्वेस्ट करना है तो कुछ ऐसी क्राइटेरिया रख दी गई है जहां पर अगर आप फुलफिल नहीं करते हैं या फिर उन क्राइटेरिया को आप नहीं छुपाते हैं तो Atal Pension Yojana के तहत अभी आप इनरोलमेंट नहीं कर सकते। और आज की वीडियो में मैं इन्हीं चेंजेस के बारे में आपसे बातें करने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Biraj और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki baatein में। तो चलिए आज की वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। Atal Pension Yojana को साल दो हज़ार पंद्रह के एक मई के दिन लॉन्च किया गया था। इस स्कीम को लॉन्च करने के साथ साथ ही ये स्कीम हर व्यक्ति के लिए ओपन कर दी गई थी, मतलब कोई भी व्यक्ति इस स्कीम के तहत इनरोल करके जो ये गारंटीड पेंशन है उसे अर्जित कर सकते थे। Atal Pension Yojana को खोलने की जो मिनिमम एज रखी गई है वो रखी गई है अठारह साल और जो मैक्सिमम एज रखी गई है वो रखी गई है चालीस साल, यानी कि अठारह से चालीस साल के बीच के व्यक्ति ही Atal Pension Yojana के तहत इनरोलमेंट कर सकते हैं। और जो यहाँ पर कंट्रीब्यूशन एज रखी गई है वो कंट्रीब्यूशन एज रखी गई है up to up to sixty years, मतलब हमारी उम्र सिक्सटी साठ साल होने तक हमें इस स्कीम के तहत इन्वेस्टमेंट करते रहना है। Atal Pension Yojana को हम किसी भी बैंक या फिर पोस्ट ऑफिस पे जाकर खुलवा सकते हैं। Atal Pension Yojana को खुलवाने के लिए हमारे पास एक बैंक अकाउंट होनी चाहिए, हमारे पास एक आधार कार्ड होनी चाहिए और साथ में हमारी एक नॉमिनी होनी चाहिए। अगर हमारे पास आधार कार्ड है और एक बैंक अकाउंट है, जिस भी बैंक में हमारी बैंक अकाउंट है तो उस बैंक में जाकर हम Atal Pension Yojana को खुलवाकर अपनी जो कंट्रीब्यूशन है वो शुरू कर सकते हैं, अपनी जो सेविंग अकाउंट है उस सेविंग अकाउंट के थ्रू। और उसके बाद जो भी ये इनरोलमेंट होगी ये हमारे आधार कार्ड के साथ लिंक हो जाएगी। और नॉमिनी देना इसीलिए आवश्यकता है क्योंकि अगर बीच में ही जो इनरोलर है, मतलब जिन्होंने Atal Pension Yojana को खोल रखा है, उनकी अगर डेथ हो जाती है तो उनकी जितनी भी कंट्रीब्यूशन है, साथ में जो गवर्नमेंट की कंट्रीब्यूशन है उसको मिलाकर जितनी भी कॉर्पस यहाँ पर एक्यूमुलेट हो जाती है तो उनकी नॉमिनी को दे दिया जाता है। अब Atal Pension Yojana को अगर कोई व्यक्ति चाहे तो बीच में तुड़वा सकता है, ये पहले नहीं थी लेकिन अभी बीच अभी रिसेंटली ही इसे ऐड कर दिया गया है। अब ये जो अगर कोई व्यक्ति इस स्कीम को बीच में ही तुड़वा देते हैं या फिर बंद करवा देते हैं तो उस सिनेरियो में जो उनकी कंट्रीब्यूशन है सिर्फ उसी कंट्रीब्यूशन को उनको लौटाया जाएगा। जो गवर्नमेंट की कंट्रीब्यूशन है वो गवर्नमेंट की कंट्रीब्यूशन यहाँ पर नहीं लौटाया जाएगा, तो ये आपको ध्यान में रखनी है। अगर कंट्रीब्यूशन पीरियड की बातें करें तो मिनिमम कंट्रीब्यूशन पीरियड रखी गई है बीस साल, यानी कि अगर कोई चालीस साल का व्यक्ति इस स्कीम के तहत इन्वेस्ट करते हैं तो बीस सालों तक उन्हें इन्वेस्टमेंट करते रहना है। और अगर हम मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन पीरियड की बातें करें तो वो रखा गया है बयालीस साल। अठारह साल का व्यक्ति अगर कोई कंट्रीब्यूट करता है, स्टार्ट करता है, तो उन्हें बयालीस सालों तक इस स्कीम के तहत इन्वेस्टमेंट करना ही होगा अगर उनको गारंटीड पेंशन चाहिए तो।
तो यहाँ पर पेंशन की भी पाँच भाग किए गए हैं, एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार और पाँच हज़ार रुपये। और अगर कोई अठारह साल का व्यक्ति इस स्कीम के तहत इन्वेस्ट करता है तो उन्हें मिनिमम बयालीस रुपये यानी कि एक हज़ार रुपये की पेंशन पाने के लिए उनको सिर्फ बयालीस रुपये ही हर महीने कंट्रीब्यूट करना है। और वो बयालीस रुपये अगर हर महीने वो कंट्रीब्यूट करते रहते हैं बयालीस सालों तक तो उनको एक हज़ार रुपये की पेंशन आ जाएगी हर महीने जब भी उनकी उम्र साठ साल हो जाएगी। लेकिन अगर उनको पाँच हज़ार रुपये जो मैक्सिमम pension amount है Atal Pension Yojana के तहत उनके उनको वो पाँच हज़ार रुपये चाहिए तो उसके लिए उन अठारह साल के व्यक्ति को दो सौ दस रुपये इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। अगर कोई चालीस साल का व्यक्ति है तो उनको पाँच हज़ार रुपये की पेंशन पाने के लिए one thousand four hundred fifty four यानी कि चौदह सौ चौवन रुपये इन्वेस्टमेंट करते रहना है हर महीने, तभी उनको गारंटीड पेंशन आ सकेगी। तो ये है Atal Pension Yojana के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अब चलिए बातें कर लेते हैं आखिर कौन सी ऐसी चेंजेस किए गए हैं Atal Pension Yojana में जो बहुत सारे लोगों को अफेक्ट करने वाली है। जिस चेंज के बारे में मैं यहाँ पर बातें कर रहा हूँ वो चेंजेस हुए हैं Atal Pension Yojana के इनरोलमेंट क्राइटेरिया पर। Atal Pension Yojana पहले हर व्यक्ति के लिए ओपन थी, मतलब कोई भी व्यक्ति इस स्कीम के तहत इनरोल करके अपनी जो गारंटीड पेंशन है उससे अर्जित कर सकते थे। लेकिन हाल ही में ये जो इनरोलमेंट क्राइटेरिया है, मतलब Atal Pension Yojana को खुलवाने की जो क्राइटेरिया रखी गई है उस पर बहुत बड़ी चेंजेस किए गए हैं। अब अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो टैक्स पे कर रहे हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, यानी कि अगर आप एक टैक्स पेयर है तो अब से आप Atal Pension Yojana के तहत इनरोल नहीं कर सकते। आप चाहे आप एक सर्विस होल्डर हो, चाहे आप एक बिजनेसमैन हो, चाहे आपकी अर्निंग किसी भी तरह से आ रही हो, लेकिन अगर आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को अपनी जो टैक्स है वहाँ पर टैक्स फाइलिंग करके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को टैक्स दे रहे हैं तो उस सिनेरियो में आप Atal Pension Yojana में अभी इनरोल नहीं कर सकते। अगर आपने मिस इन्फॉर्मेशन देकर Atal Pension Yojana में यहाँ पर इनरोलमेंट कर भी लिया, से आप एक टैक्स पेयर है लेकिन आपने इनरोलमेंट कर लिया, तो उस सिनेरियो में आपकी जो आधार कार्ड है वो आपके पैन कार्ड के साथ लिंक है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये देखेगी कि आपकी जो Atal Pension Yojana है, अगर आप एक टैक्स पेयर है तो आपकी जो Atal Pension Yojana है ये उसी समय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्लोज कर देगी और आपकी जो कंट्रीब्यूशन है वो कंट्रीब्यूशन आपको लौटा देगी। तो ये एक काफ़ी बड़ा रूल चेंज किया गया है Atal Pension Yojana में। हाँ, आप अगर टैक्स पेयर है और आपने Atal Pension Yojana में पहले से अपनी इनरोलमेंट कर रखी है तो उस सिनेरियो में आपकी जो भी कंट्रीब्यूशन है वो रेगुलर चलती रहेगी, यहाँ पर इफेक्ट नहीं होने वाले। लेकिन अगर आप एक न्यू इनरोल करने चाहते हैं, अगर आप एक न्यू इन्वेस्टर है, तो उस सिनेरियो में अगर आप एक टैक्स पेयर है तो आपसे आप Atal Pension Yojana को नहीं खुलवा सकते। एनपीएस में इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन Atal Pension Yojana आपके लिए अभी क्लोज हो चुकी है। आशा है इस वीडियो को देखकर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिला होगा, और अगर मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि मेरे ऐसे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.